वाओ यार इसकी स्किन की दिकलो कर रही है देखो तो अलीना फिशल करवा कर आई हो फिशल नहीं तो रोज रोज पॉलर्स कौन जाए मैं तो यूज करती हूँ एंजी स्किन रिबॉर्ण वालों का 7-in-1 क्वालिटी फिशल यह है 7-in-1 वाइटनिंग क्विक फिशल पॉडर जो के रिनियुल ऑफ दा स्किन सेल्स एंड लीव दा स्किन स्मूधर एंड सॉफ्टर आप लोग भी जाना चाहते हैं कि मैं यह 7-in-1 क्वालिटी फिशल कैसे इस्तमाल करती है और किस तरह से पॉलर जैसा निखार मेरे चेहरे पर होता है यह 7-in-1 फिशल जो है यह पॉडर फॉर्म में है और इससे फिशल का पूरा निखार आपको मिलेगा और यह एंजी स्किन रिबॉन वालों का है इसको आपने इस तरह से इसको ओपन करना है और इसके अंदर आपको मिलेगा पॉडरी फॉर्म में फिशल जिस थोड़ा सा फ फिशल के साथ प्रोड़क्स अपने फेस पर अप्लाई करने से बहुत घबराती है तो यह उनके लिए दी बैस्ट है सिफ एक पॉडर आपने मिक्स करके अपने फेस पर लगाना है और आपको मिलेगा पूरे फेशल जैसा निखार विदन आफ 15 मिनेट्स तो यह बन गया थ फिर अपने फेस पर अपने लगाना प्योर और गैनिक है और एंटी बेक्टेरियल एंटी फंगल है वो बेक्टेरिया जो है प्रोड्यूस नहीं होने देगा अगर आपको आप लोग इसको वीग में एक बार ट्राई करेंगों आप लोग इसके अंदर चन कत्रे असेंशल इसके भी डाल सकते हैं जिस लाइक आप लवेंडर ओल डालें बूद में बना लें इसको सारे लोगों को पिंपल एकनी और सीबम का मस्ग यह जो है रोज वाटर में मिक्स करके अपने फेस पर अप्लाई करें तो जनाम मुझे इसको अप्लाई किवे फाइव मिनट्स होग मैंने कभी उप्टन यूज नहीं किया एक दो बार उप्टन यूज गया मेरा रांग ऐसे जैसे मुझे अल्लाम हाफीदे पी लिया हो गया है तो इसलिए मैं उप्टन बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करती यह उप्टन का और फेशल का पैस्ट तील हो रहा है इसके अंदर ब्राइं मिल्क पाउडर भी एड़ किया हुआ है अधा सा बच्चा है ना मैं उसको दुबारा अपने फेस पे लगा लोगी ताक्के यह जो है ना ऐसा मास्क भी काम कर ले आप लोग डेली जो अपना फेस्वाश यूज करते है ना उस फेस्वाश के अंदर भी थोड़ा स आप लोग इसको एड़ करें और फिर उसे अपना फेस्वाश करें यूवल सी दा गलोव क्रब और प्लस मास्क का मज़ा क्लींजिंग का मज़ा एक ही पॉडर में उठाएं साफ करने लगी हूँ ओ वाव कैन यू सी जो मैंने देखा बहुत ही मज़े कर चले एक्चुली न मुझे बहुत ज़्यादा फील आ रही है किसमे कोई बहुत ही अच्छा सा मिल्क पॉडर एड़ हुआ है जिसने आपकी स्किन को इतना नीट और ब्लोई कर दिया और ये देखें देखा आपने क्या अमेजिंग रिजर्ल्स आया है I just love it वह नैच्रल लाइट में शुटिंग कर रही हूँ मैंने कोई रिंग लाइट नहीं लगा हुई ये जस्ट एक नैच्रल ग्लोव आपको नजर आ रहा है ये कोई भी फेक नहीं है कुछ भी नहीं है It's totally unnatural glow स्यादा smooth and soft हो गई है ये देखें बिल्कुल glide on करी है मेरी fingers कोई impurities नहीं मुझे feel हो रही मुझे कोई खुरदरापन feel नहीं हो रहा प्यार हो रहा है skin से कसम से प्यार हो रहा है skin से हाथ लगाओ ना Just loving my skin NZ Skin Reborn वालों का बहुत बहुत thanks करूंग आप लोग ने इत्ती ऑसम प्रोड़क्स बनाई है मैं इनकी बहुत सारी प्रोड़क्स का review दे चुकी हूँ अब मैं एक new product का review लेकर आ रही हूँ बहुत जल्ड आप लोग इंतजार कीजे इन बॉक्स में पूछते हैं कि आप लोग आप कर रहे हैं तो क्या वाकई इनके प्रोड़क्स अच्छी है यार अच्छी है तो प्रोड़क्स क्या स्यापा पड़ा है मुझे के आप लोग लेकर आएं मेरे कहने पर सिरियसली सो कहते हैं पॉलर जैसा निखार घर में और वो भी सिफ एक स्टेप में तो आप भी लेकर आएंजी स्किन रिबॉर्ड मालों का सेवन क्वालिटी